बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी अच्छे हैं। तो आज हमने बनाया है छोले पनीर होममेड मसाले के साथ। ये बहुत ही मज़े के बनते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे हमने किस तरीके से तैयार किया है। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कप छोले यानी कि काबुली चने को ओवरनाइट भिगा दिया था। रात भर के लिए भिगा दें या छः से आठ घंटे ज़रूर भिगाएँ। अब हमने उसका पानी हटा दिया है। इसमें दो चार लौंग और दो तीन टुकड़े दालचीनी के, दो तीन तेज़पत्ता डाल देंगे। इससे खुशबू अच्छी हो जाती है। वन फोर टी स्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे, हाफ़ टी स्पून नमक डाल देंगे और इसमें दो गिलास पानी डाल देंगे हम। पानी इतना डालें कि चने हमारे अच्छे से डीप हो जाएं। बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं डालें और बहुत कम भी नहीं डालें। बस इसे तकरीबन चार से पाँच प्रेशर आने तक कुक कर लें या जब तक कि चने अच्छे से गल नहीं जाते। दो पिंच मैंने यहाँ पर बेकिंग सोडा डाला है, जो कि हम भजिए पकौड़े में डालते हैं वही वाला। इससे चने हमारे अच्छे मुलायम हो जाएंगे और टूटेंगे भी नहीं। तो चेक कर लेते हैं, चने हमारे अच्छे से कुक हो चुके हैं। ये देखिए, ऐसे ही हमें चाहिए थे। इसे रखते हैं साइड में और अब इसका मसाला बनाते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पर दो बड़ी इलायची ली, इसमें से एक तड़के में जाएगी, एक ही लेना है। तीन हरी इलायची, दो लौंग, थोड़ा से हमने एक बड़ा टुकड़ा दालचीनी का ले लें, एक छोटा सा टुकड़ा पत्थर फूल यानी कि दगड़ फूल का ले लें, एक एक छोटा टुकड़ा जायफल का ले लें, एक हाफ जावित्री का ले लें फूल, एक टीस्पून ज़ीरा और वन फोर टी स्पून काली मिर्च और दो टीस्पून फुल भर के साबुत धनिया लेना। मेरे पास कुटा हुआ था तो मैंने वही ले लिया है। यहाँ पर टेस्ट के हिसाब से लाल मिर्च ले लेंगे। मैंने छः मिर्च ली है, आप चाहें तो इसे कम या ज़्यादा ले सकते हैं। इसे रोस्ट कर लें। मैं इसमें से बड़ी इलायची हटाना भूल गई थी तो मैंने इसे रोस्ट करने के बाद हटा लिया था। तो इसे अच्छे से हल्की आंच पे हमने सेक लेना है, भून लेना है। तो ये देखिए अच्छी खुशबू आने लगी, तब तक आपने इसे भूनना है। इसमें तकरीबन 25 से 30 सेकंड में ही ये अच्छे से भुन जाता है। इसमें से बड़ी इलायची हटा देंगे और इसे हम पीस लेंगे। एक बड़ी इलायची हटाएंगे जो तड़के में डालेंगे। तो मैंने इसको पीस के निकाल लिया है। इधर एक पैन गर्म होने के लिए रखा और इसमें हमने दो टेबल स्पून तेल डाल दिया है। आप चाहें तो घी या बटर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हमने 200 ग्राम पनीर को कट कर लिया है। इस पनीर को हमने अच्छा सा लाइट गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। तो गैस की फ्लेम मीडियम हाई रखें ताकि इसमें जल्दी से कलर आ जाए, ये ओवर कुक नहीं हो। तो एक मिनट के बाद ही आपने इसे पलटना है हल्के हाथों से, क्योंकि ये जो मलाई पनीर है ये काफ़ी सॉफ्ट होता है। तो अच्छा सा लाइट कलर आने तक ही फ्राई करेंगे।
तो दोनों तरफ से उलट पुलट करते हुए हमने इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो ये फ्राई हो चुके हैं, इसे रखते हैं साइड में। और यहाँ पर एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखते हैं और इसमें डालते हैं तेल। तो मैं यहाँ पर तकरीबन दो सर्विंग स्पून तेल डाल रही हूँ, दो तेज़पत्ता डाल दे रहे हैं। और यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बारीक चॉपर में चॉप कर लिया है। इसे अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक हमने फ्राई करना है। इसमें आपको तीन से चार मिनट लगेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम और हाई रखें। तो जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाएगा, हम इसमें एक टेबल स्पून फुल भर के लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और इसे भी हम कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे या कच्ची स्मेल इसकी ख़त्म होने तक भूनें। जैसे ही हमारे मसाले भून जाएंगे, गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम पे हमने कुछ पाउडर मसाले डालना है। तो यहाँ पर हाफ़ टी स्पून हल्दी का पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, दो टीस्पून धनिया पाउडर, दो डेढ़ टीस्पून धनिया पाउडर, डेढ़ टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। ये सिर्फ कलर के लिए ही, तीखा नहीं होता है। हमने तीखापन के हिसाब से जो मसाला बनाया उसमें मिर्च ले ली है तो वही डालेंगे। इस मसाले को कुछ सेकंड के लिए हमने भुनना है क्योंकि ये ड्राई मसाले हैं तो जल्दी से जल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के मैंने टमाटर लेके चॉपर में चॉप कर लिए हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इन मसालों के साथ में टमाटर भी हमारे अच्छे से पक जाएंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसमें, तकरीबन वन फोर टी स्पून के करीब, ताकि टमाटर और मसाले अच्छे से पक जाएं। तो चार से पाँच मिनट लगे हैं इन मसालों को slow flame, slow to medium flame पे पकाते हुए। अब जो मसाला हमने पीस के रखा था वो पूरा इसमें डाल देंगे। यदि आप छोले कम बना रहे हैं, क्वांटिटी इतनी नहीं है तो मसाला कम डालें, बचा लें। इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डालते हुए हम मसालों को अच्छे से भून लेंगे। मसालों को अच्छे से भूनना बहुत ज़रूरी है, तो इसे दो तीन मिनट तक और भूनेंगे हम। तो इसे कवर कर देते हैं, गैस की फ्लेम स्लो कर देते हैं। ये देखिए मसालों में से अच्छी सी खुशबू आने लगी है, तेल भी ऊपर आ चुका है। तो अब मसालों को अच्छे से हिला लेते हैं और इसमें हम जो चने हमने उबाल के रखे थे वो डाल देंगे। इसका पानी हमने बचा के रख लिया है, वो पानी इसमें बाद में मिक्स करेंगे। तो इन चनों को अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लीजिए और इसे तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए आप इसे पका लीजिए। तो गैस की फ्लेम हम स्लो कर देंगे और इसे दो से चार मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर इसे तकरीबन तीन चार मिनट हो चुके हैं। चने हमारे अच्छे से मसालों के साथ पक गए हैं। चने पहले से ही गले हुए हैं, इसलिए इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो जो पानी हमने बचाया था वो डाल दिया है, जिसमें हमने चने बॉईल किए थे। इसमें काफ़ी अच्छे फ्लेवर हैं गरम मसालों के और इसमें नमक भी है।
अब यहाँ पर और थोड़ा सा पानी डालते हैं क्योंकि इसकी ग्रेवी काफ़ी थिक थी। आप चाहें तो यहाँ पे कुछ चनों को मैश कर सकते हैं। दो तीन हरी हरी मिर्च डाल देंगे और एक टीस्पून फुल भर के चाट का मसाला डाल देंगे। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। सब चीज़ों को हल्के हाथों से मिक्स करेंगे और इसे कवर कर देंगे और तकरीबन पाँच से सात मिनट तक और पकाएँगे ताकि सारे मसालों का फ्लेवर अच्छे से आपस में मिक्स हो जाए। अब इसके बाद हमने इसे ओवर कुक नहीं करना थे, इसलिए अब पनीर डालेंगे क्योंकि पनीर यदि हम पहले से डाल देते तो काफ़ी पक जाते हैं और वो अच्छे भी नहीं लगते हैं, कड़क हो जाता है पनीर ज़्यादा पकाने के बाद। और इसी के साथ में हम यहाँ पर एक टीस्पून कसूरी मेथी डालेंगे, इससे टेस्ट अच्छा हो जाता है। तो इसे मैंने सेक लिया है और इस तरीके से मसलते हुए डाल दें और इसे हल्के हाथों से मिक्स कर लें। और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, तकरीबन एक से दो टेबल स्पून डाल दें। ये भी साथ में पकेगा तो काफ़ी अच्छी खुशबू हो जाएगी। दोनों चीज़ों को अच्छे से हमने मिक्स कर दिया और इसे कवर करके दो मिनट और पकाएंगे। दो तीन मिनट के बाद आप देखेंगे कि काफ़ी अच्छी सी खुशबू आने लगी है और ये मसाले और सब अच्छे से पक चुके हैं। चने पनीर सभी हमारा तैयार है। तो अब हम इसे डिश आउट करते हैं। तो गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और मैं इसे कवर कर देती हूँ ताकि इसे सेटिंग करने में पाँच मिनट का टाइम लगता है मुझे, तो ये ठंडे नहीं हो। गर्मा गर्म इसे सर्व करें। तो आप इसे किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, पराठों के साथ, पूरी के साथ या भटूरे अगर आप बनाना चाहें तो उसके साथ। ये बहुत ही मज़े के लगता है। तो आप भी बनाएं, ज़रूर बनाएं, इसी तरीके से बनाएं। मैंने भी भटूरे बनाए थे लेकिन वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है इसलिए मैंने अपलोड नहीं किया है, वीडियो उसका शूट नहीं किया है। तो ये देखिए मैंने इसके साथ सर्व किया है भटूरे, तली हुई हरी मिर्च, प्याज, नींबू, बहुत ही बढ़िया सा कॉम्बिनेशन है ये। तो एक बार इस रेसिपी को इसी तरीके से ट्राई करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। अपनी दुआओं में ज़रूर हमें याद रखिए। अल्लाह हाफिज़, बाय।